उपेंद्र मूर्ती की किड्नेपिंग का प्लान बना था लेकिन प्लान मैंने नहीं बनाया था प्लान गणेश बना कर मेरे पास आया था कर दो पेंद्र सेट को अठाएगा थू हम उठाएंगा पाच कोरोड मांगेंगे नाई तेरे नाई ने पुलिस का एजन्ट हो गया गया प्लान मुझे इस गेम में फजाने के लिए कमिशन ले रहा हूं लोग से कमिशन के पैसे मेरे कोई काम के निया बात मुझे बड़े नोचे इसलिए ये प्लान बदा तो तू खुद कर ले पांच करोड़ पूरा रख ले तू मेरे पास क्यों आ है फिरोती का हिस्सा पूरे गेंग वालों को बाचना पड़ेगा फिरोती का पैसा हम किसी को नहीं देंगे तो फ्री फंड में गरेंगे ओ लोग हमारे ले काम गिराए पे रखेंगे फीज देंगे उने हम तो गनेश कोटिया ने तुझे इस किड्नाइपिंग को अन्याम देने के लिए चार लाग रपे दिये हाँ सब लेकिन किड्नाइपिंग तो हुई नहीं ना किड्नाइपिंग हुई है धाई करोड की फिरोती लेकर मैं ऐसी पटीचर हालत में गुमता फिरोती का छे किलो सोना गनेश पुने ले जा रहा था किसी को बेचने के लिए लेकिन तुने उसे मरवा दिया और सोना पूरा अंदर कर लिया ये लाल टोपी और काले चश्मे वाला आदमी तेरा आदमी है सब गलत मैं चार लाग खा गया मैं ये चाय सुडू सुडू के पीने से और कागज पेन का घशिटा मानने से प्लान नहीं बनता है पहले सुन ले अगर वो उपेंदर सेट की सिक्योरिटी तोड़के उसको उठा भी लेते न तो उसके घरवाले भी होम मिनिस्टर के पास चले गए होते मैंने पूरी तरह सोचा है उसको उठाने का कोई प्लान काम नहीं कर सकता प्लान काम करेगा पर कोई और करेगा वो चारलाख रुपे मुझे लोटा दो बापस परचो गए हो तो गए का क्या मतलब लोटा वैर चुपचाप तो गेंग वालों को दे दिये ना फर्चो गए हुनको दे दिये बाढ़ दिये सब मैंने अरे लेकिन काम तो हुआ ही नहीं ना शुकर करकी प्लान कैंसल किया वरना अभी पुलिस वाले हमें हवालाद में ठोक रहे होते या उपेंदर सेट के सिकूरिटी वाले हमें ठोकते तुने चीटिंग की ना मेरे से तु मेरे सारे पैसे खा गया मैंने तेरे पैसे सब गेंग वालों में बाढ़ दिये और अपने धंदे का उसूल है एक बार पैसा लेने के बाद लोटा आते नहीं है मैंने अपने गेंग के पुराने किसी भी आदमी को फोन नहीं किया नहीं किसे से मिला चार लाक में से डेर लाक मैंने अपने खाते में जमा करा दी और ढाई लाक मैंने एक भरोजमन रिष्टेदार को दे दिये डिपोजिट करने के लिए मैंने सर पहले दिन से सोच लिया था कि ये गनेश बावला हो गया है और इस काम में मुझे अपना फायदा देखना है गनेश बावला क्यों हो गया था इस बारे में उससे मेरी बात तो नहीं हुई सर लेकिन उसके हाला एकड़ाई हुई थी आपको मेरा यकिन नहीं आ रहा तो आप इश्वर शिटी से पूछ लो वो इश्वर के साथ मिलके एक बड़ी चोरी प्लान कर रहा था ये इश्वर शिटी बाला जिसका नाम ले रहा है ये भी उसी की तरह एक हिस्ट्री शिटर है एक तो बाला मुझे इस पर बरोसा नहीं और या शिट्ध किडनेपिन किस पारी और आप चोरी का प्लाद सर उसकता है किसी और ने गण इससे किडनेपिन करवाई और पैसे भी किसी और थी लेकिन सर बाला कह रहा था किडनेपिन होई नहीं चलो वो जूर बोल रहा हो लेकिन उपेंद्र मूरती वो भी यह कह रहा था कि किड्नापिंग नहीं हुई अन दर रिकॉर्ड कुछ नहीं लेकिन बैग में सोना था वो भी 6 किलो पर अजीब बात यह है कि जब 11 फर्वरी की रात को चंद्रापुर पुलिस ने नाकेबंदी के दवरान गनेश कोटियान को रोका था बिना लैसेंस के कार चलाने के चार्जिस में उस वक्त उने गनेश कोटियान की कार में कोई बैग नहीं मिल हो सकता है गनेश के पास 6 किलो सोना था ही नहीं लेकिन चंद्रापूर के पियासे शेक को गनेश कोटियान की कार में कोई खाली बैक QR मिलना चाहिए था अगर गनेश को चंद्रापूर से या फिर कहीं और से सोना मिलने वाला था तो उसने पनी वाइफ को क्यों बताया से लक्ष्मी को गणेश के बिजनस तक के बारे में नहीं बता था तो फिर उसने से सोने के बारे में के बता था इस इश्वर शेटी को ठाओ अशोग, शान्तिक, तुम दोनों मेंगलूरूर के ले निकलो और लक्ष्मी कोटियन की कोशनिंग करो राइट सर्फ ये लाल टूपियर गोगल्द वाल आदमी डेफिनिटली गनेश कोटियन की पहजान का की था और कुछ तो है ये मुझे इस केस में अजीव लग रहा है कुछ ना कुछ अजीव तो जरूर था या तो इस बैग में या फिर खुद गनेश कोटियन में कि पहले बताओ कौन हो तुम माइन नहीं रखता कि मैं कौन हो मुझे सिव इतना जनना कि जब गनेश कोटियन पूने गया था तो उसके साथ मैं कौन था मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम मुझे से पूछ नहीं रहो, बलकि मुझे धमका रहाओ मुझे बस इतना पता है मैं नहीं गया था कल मैं दुबारा फोन करूंगा, तब तक तू पूलिस की आजाना नहीं, और ये पता लगा कि गनेश कोटियन के साथ में कौन था, ये जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है, हमारे लिए मतल़, किसके लिए, कौन हो तुम, तुम्हारे लिए ये जानना जरूरी नहीं है कि हम कौन है, हम जो भी है, तुम्हारे बारे में सब कुछ जानते हैं। ये पूने साइट से टीम आये पुलिस के, अपना गनेश को दियान है उसका मर्डर केस लेकर, उन्होंने बालक उठाया है, अभी आपको उठाने आ रहे है, मेरी राय माननों तो आप सरेंडर कर दोुए। किड्नापिंग? मेरे पती किड्नापिंग करवाने वाले थे। ऐसा कैसे हो सकता है कि तुम्हे भनक तक नहीं थी कि तुम्हारे पती गनेश काम क्या करते थे। उन्होंने मुझे बताया था कि वो गोल्ड का बिजनिस करते हैं। उसके बाद उन्होंने मुझे कुछ बताया नहीं और मैंने उनसे कुछ पूछा नहीं। एक सिंगल रूम कोठरी से तुम्हे इस आलीशान कोठी में आवी। तुम्हारे मन में कभी खयाल नहीं उठा कि इतना पैसा आया कहां से। जब किसी सवाल का जवाब दे दिया गया हो। तो उसे बार-बार पूछने का कोई मतलब नहीं बनता। मैं आप पर पूरा भरोसा करते हूँ। इसलिए पूछने की ज़रुरत नहीं है न। लक्षमी तुम उझसे कुछ पूछ रही हो या कुछ बता रही हो। आप काम क्या करते हैं। हम एक रूम से इतनी बड़ी कोठी में कैसे पहुँचें। अप्पा ने पहुचा आया। लक्षमी मेरी अम्मा ऐसी ही कोठियों में जाडू पहुचा लगा कर पैसे जुटाती थी। और अप्पा वही सारे पैसे लूटकर शराब में वड़ा देते थी। लक्षमी मैं इंजीनियर अमीर बनने के लिए बना। तो मैं पता है मेरी बच्पन से एक ही ख्वाहिश थी। मुझे गरीब हो वाली जिंदगी नहीं जीनी। लोग मुझसे बोला करते थे। गरीब होना कोई गुना नहीं है। पर पता है मैं क्या बोलता हूँ। अमीर होना भी कोई गुना नहीं है लक्षमी। बिजनस करता हूं मैं, किसी का घर नहीं उचारता, किसी का गला नहीं करता, बस अपना घर आबाद रखता हूं, सोना, गोल्ड, और हम इस बिजनस के बारे में जितना कम बाद करें उतना अच्छा है, और खामोश रहना तो कोई गुणा नहीं है ना लक्षमी, तुम, चित्र का बिजनस करते थे, बस इतना पता था, जो कि उनकी इंजिनिरिंग की पढ़ाई से अलग था, बाकी वो कभी कुछ नहीं बताते थे, लेकिन उस दिन दस फरवरी को बताया, लक्षमी मैं सतरा फरवरी तक पूने से लोटूंगा, छे किलो सोना लेके जा रहो, खास उसी द जरा के अपा और मैं, तब हम गरीबी थे, पर खुश थे, वो एक अच्छे पती थे, एक अच्छे आपा थे, और बहुत अच्छे बेटे थे, तुम्हारे पती की खामोशी एक मुझरिम की खामोशी थी, लक्षमी, वो एक नहीं, कई जुर्मों से जुड़ा हुआ था, हा सबसे बड़ा जुर्म उसके साथ हुआ, मड़, हम उसके कातिल या कातिलों तक पहुँचने के लिए जमीन आस्मान एक कर रहे हैं, लेकिन हम उन तक तब तक नहीं पहुँच सकते, जब तक हम गनेश की असलियत नहीं जान जाते हैं, मुझे भी अपनी पते की असलियत चा लक्ष्मी कोटियान के छे मेने के फोन डिकाउड और बैगराउंड चेक किये दोनों क्लियर है अफ़ेर वेफ़ेर का चान्स लगभग जीरो है पाई यह आदमी गणेश कोटियान वेहर कानूनी रॉग ओल का बिजनस करता था उपर से ग्रॉबरी और किड्नापिंग प्लान की पॉसिबल है कि इसने दूसरे क्राइम भी प्लान की होंगे या फिर उन्हें अंजान तक पुछाया होगी फिर ऐसा कैसा हो सकता है कि किसी भी पुलिस टेशन में इसके खिलाफ कोई भी क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है और तुम्हारे नेटवर्क के किसी भी खबरी के पास इसके खिलाफ कोई भी खबर नहीं है एक आदमी बोलने को तहियार है पर आफ दो रिकॉर्ड कौन है उठाव से एक दो दिन में हमारे सामने होना चाहिए अगर प्लाइण नोस्ते सार्प सर्थ सर्थ इसको पहले कभी नहीं दिखा तमने और गनेश कोटियान ने एक जनवरी का एक जोहरी के दुकान लूटी थी इच्छे के लोट थी वही लोट थी हम लोग ने कोई दुकान नहीं लूटी प्लाइन बना था लेकिन प्लाइन आगे नहीं बढ़ा सब यह सारा प्लाइन उस गनेश ने बनाया था एसके जवेलोस मंगलम श्रीट के साइट पर है वैसे तो जगा खाली खाली होती है लेकिन दुकान में सोना बहुत है 31 डिसमबर की शाम को वो दुकान जल्दी बन करेगा इससे अच्छा टाइम नहीं हो सबता तो अकेले क्यों नहीं करता है मुझे क्यों साथ ले रहा है क्योंकि मुझे ये काम नहीं आता इश्वार मेरी कोई गैंग वैंग नहीं है अकेला हूँ फ्री में नहीं काम करा हूँगा मैं मैं तुम्हारे लड़कों को किराया देने के लिए तयार हो और रूट का जो भी माल होगा वो तुम्हारे और मेरे बीच में आधा आधा ये ले प्लायन बना था सर लेकिन आगे बढ़ नहीं पाया क्यों? सब मैंने लड़के इकठे भी कर लिये थे उनको पैसे भी दीते थे काम के लिए लेकिन वो क्या सर 31 दिसंबर को अपने बंगलूरू में वह वहा था न लड़को द्वारा लड़कियों का सामवीक मलो स्टेशन वो जो मास मलो स्टेशन हुआ था वो वह यह उसी दिन हुआ जब हम लो निकले थे पूरे सहर में बवाल मचा हुआ था हम लोगों की फटगी साब लगा अगर चेकिन में पकड़े गये तो गनेश पूलीस चारोतरा फैली हुई थी हमारी सगले भी ठर्कियों जासी है पूलीस अभी भी सहर के सिसीडे भी फूटेश चेक कर रही है बता हम ठारे हिश्टी सिटा पकड़ लेती तो इश्वर टाइम यही सही था दुकान तब भी लूट नी थी वो सोना मुझे चाहिए था इश्वर गनेश सोना और पैसा किसे नहीं चीए पर सोच अगर पूलीस पकड़ लेती तो क्या करता है सोना चटनी लगा के इडली की तरह खाता है तुम मेरे पैसे खा गया रहा कैसे पैसे वही जो मैने तुम्हें दिये थे कांग के लिए तीन लाग कैश रहे गनेश वो बच्चों के जेब खर्च के थे वो कब का खा गया है तुम्हें पैसे भूली जाए साब मैं उस बाला की तरह हुट नहीं उसने गनेश को उल्लू बनाय मुझे जो तीन लाग रुपे मिले थे मैंने अपने बंदों को बाड़ दिया सब हत्यार वत्यार लेके रेडी थे हम लोग दुकान लूटने के लिए सच बोलूं तो गनेश के लिए बुरा लग रहा थे मुझे अब भी लग रहा है साब वो किसी तकलीफ में था ऐसी भी क्या तकलीफ थी गनेश को टियान को वो इस लूट के लिए इतना उतावला क्यों था मैंने पूछा था साब लेकिन उसने बताया नहीं ये छे किलो सोना ये कहां से है उसके पास सर आपको पता ही है सर लक्षमी को खूब गिसा पर वो घिसे हुए रेकॉर्ड की तरह एक ही बात बोले जा रही है कि उसको पता नहीं है पती सोने के साथ क्या करता था और ओ लूट पाट के लिए इतना उतावला क्यों था यहां इश्वर शेटि से भी सिर्फ इतना बाता चलाया कर रॉबरी फैल क्यों ही लेकिन गनेश के मुठीब के बारे में ठीके आइक हुए, छे किलो सोने के बारे में आपका सबर खत्म फोन पर टिप दे रहा हूँ न आपको चल दे आपके साथ पुने पुलिस है न तेरा क्या तालूग है बे गणेश के मर्डर का टिप दे किसने मर भाया उसे इस सवाल का चौब कई लोग डूड़रे नहीं सर यह कौन कोन है कई लोग नाम तो मैं नहीं लूँगा क्योंकि इस जंदे में किसी का नाम तो उठाना दूर किसी का साया भी नहीं दिखता गणेश ने इस जंदे में धोगा क्या सर हमारे पास एक नाम है सुन्दरम गौड़ा वो नहीं तो फिर कौन है? गोल-कोल बाते ही करते रहेगा यपर टिप भी देगा ऐसा ही ये जो गनेश कोटियन था ना एक नंबर का जोलू था लेकिन इंजीनियर था ना इसलिए एकदम काई देसे गिन-गिन का छोड़े छोड़े जोल कर रहा था फिर लालाज बरती गई ये गनेश उसके बॉस के एकदम वफादार खास आदमी था सर इजज़त थी उसकी एकदम सटीक तरीके से वा अपने बॉस का सोना अलग-अलग पार्टी को पचाता था लेकिन धीरे धीरे उसके अंदर लालाज बरती गई और वो कच्चे सोने के बदले में जो तयार जेवर मिलते थे न उनमें से थोड़े जेवर खुद के लिए भी रख लेता था वो चोटी ची साब और उसके बाद वो जूट बोलता था वो रतन सेट के पास जेवर कम पढ़ गया था तो उन्हें ने बोले अगले डिलिवरी में हिसा बराबर कर देंगा लेकिन सची है था कि गनेश चुराई हुए जेवर बेस्ता था और पैसे अंदर कर देता और ये सब सालों से चल रहा था कई सालों से सर और उसने बड़ा हाथ मारा पकड़ा गया और मारा गया नहीं साब ऐसा नहीं था तो फिर कैसा था यही तो किशी को मालूम नहीं है वो जो छोटी छोटी चोरिया कर रहा था ना उसकी बनक उसके बॉस को लग गई थी बस उसके बाद उसके बॉस का उस पे से भरोसा उड़ गया था और उसे बोला गया था उसने जितने भी जोल किया जितने जिवर चुराएं सबकी कीमत उसको चुकानी हो लिए वो भी सूच समयन थे और ये कीमत काफी बड़ी रही होगी करोडों में सर करोडों में उसके सर पर कर्ज का पहार खड़ा हो गया था कर्ज? हाँ साब उसने लाखों का कर्ज लिया था लोगों से ताकि वो करोडों कम है तो ये लाखों रूपे का कर्ज उसने उपेंदर मूर्ती की किड्नाइपिंग और इसके जोरेश की लूट की प्लाणिंग में लगा दिया ये सब आप जानते हैं सेर मुझे इसके बारे में कुछ नहीं मालो ये गणेश बैंगलूरू के चंदरपूर में किसी से मिला और उसके बाद 6 किलोगा सोना लेके पूने गया किस से मिला था हो नहीं बता साब रखता हूं साब चलो इतना तो पता चला कि एक रूम की खोली ओठी कैसे बनी वालेकिन पाई इसके लावा कुछ और नहीं बता चलिया शायद इसके लावा कुछ और ही नी पेंट से एक आदमी के लालज ने इसके जान लेगी वालेकिन सवाल ये है, उसकी जान ली किसमे है? नमाशकर, पिछली बार आप लोगों ने बुलाया, मैं आजिर हुगा, आज फिर कॉल किया, मैं फिर आजिर हुगे. लेकिन फिर उसे वही वही सवाल मत कीजियेगा, मुझे अच्छा नहीं हो. बुरा सोचते हु, बुरा करते हु, फिर भी बेशर्मों कितना मुस्करा रहे हु? अच्छाई और बुराई हु. एक ही सिक्के के दो साइड है. लेकिन दोनों को साबित करने के लिए सबूत का सिक्का उच्छाना पड़ता है. खाली तुक्का लगाना, बचकाना है. तुक्के को मुक्का बनने में ज्यादा वक्त नहीं लगता कोरियर केंग, सुन्दरम कावड़ा. तुमने अपने सबसे भरोसे मन कोरियर, गनेश कोटियन का मर्डर करवाए. अरे बापरे, इतना बड़ा पाप मैंने क्यों किया जी? क्योंकि उसने तुम्हारा सोना चुराए. सिर्फ सोना नहीं, तुम्हारा भरोसा भी चुराए. और तुम अपने बागी कोरियर्स को ये मैसेज देना चाहते थे, कि जो भी तुम्हारा भरोसा तोड़ेगा, उसका यही हर्श रहाए. ये है वो आदम, जिसे तुमने गनेश कोटियन को मरवाने की सुपारी थी. ये मंगलू रहे है सर, सुपारी के लिए वर्ल्ड फेमाज है, लेकिन देने वाली नहीं, खाने वाली सुपारी, बहुत लंबे पेड़ होते हैं सुपारी के, और मैं इस वक्त इस सुपारी के पेड़ के सबसे उपर, एक दम टॉप पर बैठाँ. अब ये नीचे से आप क्या कह रहे हैं, मुझे कुछ सुनाई नहीं था. संद्रम गाड़ा हमारे पुने में सुपारी के पेड़ तो नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी इतना जरूर जानते हैं, कि इस सुपारी के पेड़ बड़े नाजुक होते हैं. एक बार इस पेड़ को नीचे से पकड़ कर छटक दिया न, तो सुपारीयं गरने लगेंगें, खुट पा, खुट. मैं गड़ेश को नहीं जानतू, और नाइस जोकर को जानतू. मैं एक अच्छे नागरी की तरह अपनी टूटीनी भारा था. जब-जब आप लोगों ने मुझे बुलाया, मैं हाजिर हो गया, लेकिन अब नहीं. मैं एक फैमिली वला आद्मी हूँ, मुझे दोबारा कॉल मत कीजेए. मैं नहीं हाँ, नमस्कार. सर, अग्यास सोर्सेस ने जो जो इंफॉर्मेशन हमारे साथ शेयर किये. हर किसी का यही कहना है कि सुंदरम गॉड़ा इस मुडर में शामिल नहीं है. यह अग्यास सोर्सेस इतने भी अग्यास नहीं है, राजेंदर. सब इसी सुंदरम गॉड़ा के लोग है. आफिस में बैठे बैठे फोन कर रहे हैं, सुपारी चबाते चबाते. अपने मालिक को बचाने की कोशिश कर रहे हैं. यह अग्यात होना एक नाटक हो सकता है. सर, शायद यह 6 किलो सोने वाली बात एक नाटक है. शायद उस बैठे में कुछ था ही नहीं. अगर यह 6 किलो सोने वाली बात नाटक है, तो यह नाटक क्यों किया गया है? हमारी investigation को गुमरा करने के लिए लेकिन सर्ग गनेश अपनी पत्नी लक्षमी को क्यों गुमरा करेगा उसने तो खुद कहा था कि उसके पास 6 किलो सोना है क्या वो अपनी पत्नी से जूट बोल रहा था या फिर लक्षमी हम से जूट बोल रही है नहीं लक्षमी तुम कभी ऐसा मत सोच न गनेश के लाहिप में सर्फ एक होरत थी और वो तुम थी तो फिर उन्होंने उसी दिन क्यों बताई मुझे 6 किलो सोने की बात और जॉन वो वो पूने क्यों जा रहे थे तुम सर्फ एक बात याद रखना गनेश तुम पर और चित्रा पर अपनी जान चड़कता था तो फिर क्यों रखा मुझे इतने साल अंधीरे में कि कि वो एक एक क्रिमिनल है तुम उनके बेस्ट रेंड है और तुम जरूर ऐसा कुछ जानते हो जो तुम मुझे बता नहीं रहे हो मेरे पास ऐसा कुछ भी नहीं है तुम्हें बताने के लिए कि जिस सुनकर तुम्हारा दर्द कम हो जाए लाल्ज टोपी और गॉगल्स पहना हुआ वो आदमी शादाब खान था इस शादाब को ढूणने में हमारा काफी वक्त और अनर्जी लग चुकी थी पर तब तक हमने इस क्राइम को जो कंस्रक्शन कर रखा था जो सोचा था कि ऐसा हुआ होगा पर दरसल वैसा नहीं हुआ था सर क्राइम अगर आपके कंस्रक्शन के हिसाब से नहीं वह था तो फिर आक्चिली में वह क्या था क्राइम वह क्या हुआ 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 है क्राइम वह था की तूर ले गई आउट अफ स्टेट गनेश कोटियान की जिंदगी के टुकड़े बटोरते बटोरते काफी वक्त निकल गया पर इस केस का सबसे एहम सुराग उसी डिटेल में मिला के बैंगलूरू के चंद्रापूर में गनेश अपने दोस्त मयूर हेगड़े की कार लेक शारत आउर एक हिस्च्टरी शीटर इसकी गनेश के साथ क्या हिस्टरी थी? पता नहीं इससे कोई लीड मिलेगी या यह भी एडेडे इंड होगा? पर इस बंदे का कहना है कि गनेश इसके पास आया था. प्लान ले कर, चोरी, किडनैपिंग, पता नहीं गनेश ने इस पर कौन सा क्राम् प्लान् किया था गंश कोटियान को किस ने मार मिहिष मुझे बच नी मालूम साब तुने खुद मेंसेज भीजा और कहा तुझे कुछ पता है नहीं साब मैंने बोला था कि जगन को मालूम है उचेन किछने वाला जगन हीरा मत वो दो दिन पहले मेरे दोस्त कालू के यहाँ था तो कालू ने बताया वो उसके सब ताड़ी पे रहा था तो सब जगन ने उसको बताया कि गनेश कोटियन जगन सी मिलने आया था पुना जाने से पहले शरत हम इस जगन को ट्रैक कर सकते हैं तुरंत कौन सा पुलिस्ताना पहले चेंश स्नेशिंग करते हुए रंगया तो पकड़ा गया था इस जगन को यहाँ पूछताज के लिए बुला सकते हैं जगन तो ग्याराव फर्वरी की रात को गनेश कोटियन चंदरापूर में तुमसे मिलने गया था नहीं सब वो मुझसे मिलने के लिए नहीं आया था मैं तो बस वहां था लखबाई चांद से मैं था गनेश के साथ उस रात जब उसने नाका बंदी पर गाड़ी रोके मैंने गाड़ी रोकने के लिए का है रोको रोको सैड़ में लगा दो आगे नाका बंदी है तब तुझे पता था कि बैग में छे किलो सोना है क्या छे किलो सोना उस बैग में सब सुबह खोल करके मैं देखने ही वाला था लेकिन बैग गायव हो गया कैसे जगन बैग अपने आप गायव नहीं होता उस रादकार में दूसरा बंदा ये था ये दा रहा था गणेश के साथ पुने साब फोटो दिखाने की क्या ज़ोरत है ऐसे ही पूछ लिया होता कि उस राद गणेश के साथ कौन गया था पुने साब सादाप खान नाम है इसका ठीक से देख फोटो ये वो ही शादा भई जिसका दू नाम ले रहा है हाँ साब ये सादाप खान ही है ये लाल टोपी और गोगल पहन के लोगों से छीप सकता है लेकिन मुझ से ने और गनेश से भी ने हम दोनों सको अंदर बाहर से जानते है वो ही तो था है उस नाथ गाड़ी में हमारे साथ क्या गनेश अन्ना अब क्या नया प्लान लाया है चोरी या किडिने पिंग मुडर अन्ना मैं चला सादाप तू आ रहा है गनेश अन्ना मैं मिलता हूँ आप से मैं और सादाप दो-दो कोटर डाउन थे खुब चड़ी थी लेकिन चोर हूँ आदत से मजबूर उठा लिया गनेश का बैग सोचा कुछ नहीं तो दो-चार हजार तो निकले गी या अंदर बस सिधा बैग घर के कौने में रख दिया और सो गया सुबह उठकर के देखा तो बैग नहीं था गायब सचमे साथ बैग गायब मैं समझ गया कि शादा भी बैग ले गया होगा मैं सिधा उसके घर पे गया फिप्टी-फिप्टी करने के लिए लेकिन साले के घर पे ताला था तुझे ये पहले से पता था कि शादा भी गनेश के साथ गया है मुझे नहीं पता था लेकिन जब ताला लगा देखा तो मेरे को थोड़ा डाउट गया फिर जब खबर फेली कि गनेश का मडर हो गया है फिर मैंने देखा साब कि अपना शादा थंडा होके घर में चूपचा बेटा है क्या गनेश ने तुमारे साथ मिलकर भी कभी किसी जूम का प्लान बनाया था हाँ साब लेकिन मेरे पास सिर्फ दो लाख उर पे लेकर के आया था चोरी का प्लान था किसी जूइलर गया हाँ साब लेकिन बहुत छोटी फटीचर सी दुकान थी लुटता भी तो दो लाख से कमी मिलता इसलिए मैंने तो लुटा ही नहीं फिर बाकी लोगों की तरह लगा दिया चूना गनेश को साब यह गनेश बड़े पैसे कमाने के लिए पागल हो रहा था गनेश के पास छे किलो सोना कहां से आया मैडम आप लोग तो बड़े लोगों मैं तो छोटा सा चोर हूँ एक मामुली आदमे लेकिन जरा आप लोग सोची ना कि अगर गनेश के पास छे किलो सोना होता तो इ किसके मर्डर का प्लान दुनाएथ। साप खुद के मर्डर का। ये चकन। चैन खीचते खीचते अब पुलीस वालों की खिचाई करेगा। तुझे क्या लगा। या टाइम पास हो रहा है। डाल दू लंबे टाइम के लिए अंदर। क्या जमाना आगया ऐसा। एक तो पुलीस वालों के हेल्प करो और अंदर जाओ। आप शायदाब को उठाओ और केस क्लोज करो ना। ज़र हमें ये समझाया कि ये खुद के मर्डर का माजरा क्या है। वो सच में चाह रहा था कि मैं उसका मर्डर करो। अगर आप लोगों को दोस्त जोन को उठालो। गनेश ये प्लान सबसे पहले उसी के पास लेकर कि तुबया था। जोहे बिलिये केल खतम हुआ जोन। हमें सब पता चल गया है। तुम्हारा फोन और तुम्हारे घर का दरवाजा बंद क्यू था। कि अजिए पूर जोन। शादा बैक किदर है। मेरे बास अन्ना। पैसे हैं अन्ना। मैंने ठीक किया ना। जगन के घर से बैग लाकर। अन्ना आप ये पैसे भी खो देते। और मैंने कितनी बार बूलाया आपको। अन्ना ये जगन बालव इश्वर की तरह है। सिर्फ आपको लूटने के लिए दोस्ती करने हैं आपसे। इनके दिल में आपके लिए कुछ भी नहीं है। ता बड़ा बड़ा प्लान बना कर क्या जुरुवती तासरा करजा लेने की। अला देखे आपने अपनी। ये आखरी एक लाग पचे है वरे पास। भी रख लेटा है। अभी रख लेटा लेटा। शादा मेरा सबसे अच्छा दोस्त जॉन उसने भी एक आंकरने से मना कर दिया। अमीर बनने के चकर में मैं इस चक्रविव में फस गया हूँ शादा। लेकिन मेरे कारण मेरी फैमिली क्यों भुकते है। मुझे वन पर रहम आगया था। मैं उनके साथ चला गया। पूना। पूने पहुचने तक तू जॉन शीबैस्टर है। ठीक है। गनेश न मुझसे बहुत गा। मेरे साथ चल, मेरे साथ चल। उसने बोला तेरे नाम के टिकेट बुक हुई है। बहुत जहुर दिया। लेकिन मैं उसके साथ जाने वाला नहीं था। उसका प्लैन पागल फन था। प्लैन। उतको मरवाने का प्लैन। जी सर। और तुमने सरोका नहीं। बहुत ट्राएगी। बहुत समझाया सर। गनेश तू पागल हो गया है। क्या काम है। कोई भी जॉब करूँ, कोई भी बिजनिस करूँ, करोडों की रीपेमेंट कैसे होगी। एक तो इतने सालों से जो मैंने उनसे सोना चुराया है, उसके करोडों बनते है। और वो कवाने के लिए मैंने जो किड्नापिंग प्लैन की, उसके लिए मार्केट से लाखो रुपए उठाये मैंने। वो सब लोटाने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं है जॉण। कोठी है। नहीं जॉण। वो कोठी नहीं है। वो मेरी फैमिली का घर है। उनकी सिक्यॉरिटी है वो। तो हिम्मत रग। वोटी फिर से बन जाएगी। नहीं जॉण। इस हालत से भाहर आना अब मुंकिन नहीं है। वो लोग मेरी फैमिली को जीते जी मार डालेंगे यार। तुने मुझसे बोला कि तरे गोल्ड के बिजनस को दुनिया से सीक्रेट रख। मैंने किया। मैंने तेरी बात मानी। क्योंकि तुन मेरा बेस्ट फ्रेंड है। लेकिन मैं तुझे मारने की बात सपनें भी नहीं सो सकता। अहसान समझके कर दे यार। देख जॉन अगर काटल को पता चल गया ना कि मैं भाग गया हूँ या मैंने सुसाइड कर दिया। तो वो लोग चित्रा और लक्ष्मी को नहीं छोड़ेंगे। या यार। तेरी लाइफ पहले कितनी सिट थी। और अगर तू चाहता ना तो तेरी लाइफ वैसे चलती रहती। और ये सब नहीं होता। जो हो गया है उसे मैं बदल नहीं सकता। लेकिन जो होने वाला है वो मेरे हाथ में। आज जोड़ता हो यार जाओ। आ मेरे साथ। नहीं। कभी नहीं। तरह दमाग खराब हो गये। मैं उसे रोक नहीं पाया सब। तुम उसे रोक नहीं पाया। इसका मतलब यह नहीं है कि कोई और भी से रोक नहीं पाता। पुलिस के पास आते। वो मेरा फ्रेंड था। बेस्ट फ्रेंड सा। तो मतलब पूना में जो हुआ गनेश कौटियान ने खुद प्लान किया था। यह कहना चाहते है। आज जा। पाटो पकड कोथ रूड बोर। कोथ रूड में करवेचों के आगे शिवाजी का पुतला है। वहां उतर जा। वहां पहुचने के बाद पहले ने। और मेरे से बात होने के बाद फोन को स्विच आफ करके वही कही भेग देना। हेलो। सब ठीक। हाँ, सब ठीक। अब हम लॉज जाएंगे। अब हम लॉज जाएंगे। तुझे याद हैना क्या करना है। याद है। छोटा सा लॉज है। और पूरे लॉज में सिर्फ एक CCTV है। और उस दिन गनेश कोटियान के अलावा उस लॉज में और कोई गैस नहीं था। तो क्या ये बात गनेश कोटियान को पहले से पता थी। उस लॉज में पहले भी रह चुका था। साब ये सब तो नहीं मालम मैं बस उतना ही करता गया जितना गनेश नाम से गोलते गया। सर मैंने लॉज का रेजिस्टर चेक किया था। गनेश वहां पहले कभी नहीं रहा। फेश करनेशन ना छोड़ दो नहीं करते से नहीं हो पाएगा। पुस्से नहीं हो पाएगा। करनेशन ना छोड़ दो क्या नहीं हो पाएगा पगले। तुझे कुछ करना ही नहीं है। देख चितना बोला है ना उतना ही कर। चुप। मैं जरबार चक्कर मार के आता। और सुन भागना मता दोस्त मेरे सारे प्लांस में लोगों ने मुझे दगा दिया। कम से कम तू मुझे दगा मत देगा। ये प्लांस फेल्ड नहीं हो सकता शाधा। मुझे लगा वो बहार सरफ ये देखने के ले गए थे कि मैं भागूंगा तो नहीं। अब मेरे जिंदीगी का सबसे बुरा देन था। मेरे हाथ पर थर थर काप रहते हैं। तिल भट में को बराता। मुझ ज्यादा बुरा भी लग रहता। मुझ ज्यादा मुझ ज्यादा अडसा बादा मुझे हाए अवा देन च्पार मुझे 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 अवा मुझे शुक्रिया मेरे दोस्त, तू बैग लेकर निकल जा, बैग में एक लाग रुपे पढ़े, वो रख ले तेरे पास, और बैग कहीं जाके भेग दे जहाँ पर किसी को ना मिले, दूर कहीं जाके भेग दे, अन्ना छोड़ दे, कुछ ना कुछ हल निकल जाएगा, मत करो ऐसा मैं बतारो, चुप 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 देख, दुनिया से निकल जा वर्णा तू पकड़ा जाएगा, और सब चौपट हो जाएगा, जाएगा, निकल जाएगा, और हाँ, तब भी रिसेप्शन के भाहर निकलना जाएगा, रिसेप्शन पर कोई ना हो, निकल जाएगा, निकल जाएगा, तो उस बैग में कोई सोना था ही नहीं, सोना होता तो गनेश ना जिन्दा होते ना, सर, हो सकता है, गनेश ने अपनी पतनी लक्षमी से, ये छे किलो सोने का जूट इसलिए बोलाओ, ताकि असला कि ये सोने के लिए उसे मार दिया गया, जौन, जगन और शादाब, तीनों को गनेश के सुसाइट का पहले से पता था, दो लोग चुप बैटे, तीसरे ने उसे साथ दी, शृदरा में इन तीनों की पूने का स्टेडी की रुकेस्ट बेजेंगे, और इन तीनों को, अबेटमेंट तु ससाइट के चार्जर्स पर बुख करने का प्लान है हमारा, ओके शर्ड, और्डर्स मिलता हैं, यहां से प्रोसीजर शुडू कर देंगे, चॉन को पका था, हाँ, पर वो उसे रोक नहीं पाया, प्यार करती थी मैं उसे, वो हमारा सब कुछ थे, मुझे चुप नहीं रहना चाहिए था, मुझे सवाल करने चाहिए थे, करत रास्ते पे जाने से रोपना चाहिए था, वापस लाना चाहिए था, मैडम, उनके पैसों से जादा, वो चाहिए थे हमें, मैं समझ सकती हूं लक्षमी जी, पर केस यही है, आपके हस्बन ने सुसाइड किया, हमने कम से कम दस बार रिचेक किया है, ठीक से कन्फर्म करने के लिए, सुसाइड ही था? यस, सुच में सो जो फिंगर प्रिंट समें मिले हैं, फैन की सुच में से, वो गनेश कोटियान के ही हैं, रस्सी बांधने के लिए फैन सुच आफ किया होगा, मुझे पूरी रिपोर्ट जल से जल भेज़ दो, हम चार शीट फाइल कर रहे हैं, तो सर जो सुसाइड था, वो मुर्डर लग रहा था, और मुर्डर की इंवस्टिकेशन का एंड विजन ये निकला है, कि वो आखिकार सुसाइड यह था, लेकिन सर, इससे गनेश कोटियन को हासिल क्यों होने वाला था? गनेश के इस प्लान के बारे में हम उतना ही जानते थे, कितना हमने उन लोगों से सुना, जो गनेश के इस प्लान के बारे में जानते थे, पर एक्जेक्ट टेटेल्स, वो तो गनेश ये हमें बता सकता था पर गनेश अब इस दुनिया में नहीं है लेकिन अगर गनेश कोटियन अपनी खुदकुशी को कतल का रूप दे के अपनी फैमिली को कर्जदारों से बचाने की सोच रहा था तो वो गलस सोच रहा था अपनों के लिए मरने से ज्यादा जरूरी होता है अपनों के लिए चीना हर जिन्दगी को और बहतर बनाने की गनजाश होती है पर वो गनजाश जुर्म के जरिये कैसे पूरी की जा सकती है जुर्म कभी अर्मानों के पंक नहीं बन सकता जुर्म सिर्फ एक तीर बन सकता जो खुशी के परिंदे को गिरा सकता और गिरा देता ज राध।